और इस बुलेटिन में सबसे पहले बात Haryana की। Haryana की मनोहर सरकार में आज दूसरा मंत्रिमंडल विस्तार होगा और इस विस्तारीकरण में फरीदाबाद से विधायक विपुल गोयल, रोहतक से विधायक मनीष ग्रोवर और बावल से विधायक बनवारी लाल को जगह मिल सकती है Cabinet में। वहीं कई मंत्रियों की जिम्मेदारी कम भी की जा सकती है। आपको बता दें कि आज दूसरा विस्तारीकरण होगा मनोहर लाल खट्टर की सरकार का और यहाँ पर कई नए चेहरों को जगह मिल सकती है। फरीदाबाद से एक नाम आया है, फरीदाबाद से विधायक विपुल गोयल, रोहतक से विधायक मनीष ग्रोवर और बावल से विधायक बनवारी लाल को Cabinet में जगह मिल सकती है और कई मंत्रियों की जिम्मेदारी कम भी की जा सकती है। कई मंत्रियों से कई विभाग लिए जा सकते हैं, वो दूसरे लोगों को दिए जा सकते हैं। Cabinet के दूसरे चेहरों को वो जो पोर्टफोलियो है वो दिए जा सकते हैं। कुलबीर दीवान जी मीडिया संवाददाता चंडीगढ़ से हमारे साथ इस वक्त लाइव हैं। कुलबीर, कौन-कौन से संभावित चेहरे आज नए चेहरे हो सकते हैं मनोहर Cabinet में?
देखिए शमित, यदि एन मौके तक कोई बदलाव ना हुआ तो विपुल गोयल, मनीष ग्रोवर और बनवारी लाल, ये तीन चेहरे हैं जिनका नाम सबसे ऊपर चल रहा है और लगभग लगभग मोहर इनके नाम पर लग चुकी है। इसलिए मैंने कहा कि यदि ऐन वक्त तक कोई बदलाव ना हुआ तो ये तीनों जो हैं आज मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं। जी।
जी, इसके अलावा कुछ विभागों के फेरबदल का बात भी सामने आ रही है, उससे जुड़ी क्या कुछ खबरें?
आ, बिल्कुल शमित, विभागों में फेरबदल हो सकता है, कुछ मंत्रियों का कद जो है वो घटाया जा सकता है तो कुछ का बढ़ाया भी जा सकता है। जहां तक बड़ी जिम्मेवारी की बात करें तो अनिल विज जो है काफी तेज तरार मंत्री गिने जाते हैं हर खट्टर सरकार में, तो उनका कद जो है वो बढ़ाया जा सकता है, उनको कोई और अहम जो विभाग है वो सौंपा जा सकता है। इसी तरह कविता जैन को भी उन, उनके उन, उनको भी एक अहम विभाग जो है वो दिया जा सकता है। यहाँ तक जो जानकारी मिल रही है सूत्रों के अनुसार कि उनको शिक्षा विभाग जो है वो सौंपा जा सकता है और कुछ एक मंत्रियों की छुट्टी भी हो सकती है और कुछ का कद भी घटाया जा सकता है। जी
जी, आप शिक्षा विभाग की बात कर रहे हैं तो शिक्षा विभाग तो अभी जो है वो रामविलास शर्मा के पास है, तो फिर उनकी जिम्मेदारी में यहाँ पर कमी आ सकती है, ये संभावना है।
आप बिल्कुल, कई कई जो वरिष्ठ मंत्री हैं Haryana सरकार के, उनके उनका जो कद है वो छोटा किया जा सकता है, जैसे मैंने पहले बताया, क्योंकि पिछले काफी दिनों से लगातार समीक्षा एक की जा रही थी और ये घटनाक्रम एकदम से नहीं हुआ, क्योंकि मोदी मंत्रिमंडल का जैसे ही विस्तार हुआ था उसमें कुछ बदलाव हुए थे, तो उसी तर्ज पर Haryana में भी ये संभावना जताई जा रही थी और लगातार सरकार जो है अलग अलग विभागों की समीक्षा कर रही थी। डॉक्टर अनिल जैन जो प्रभारी हैं Haryana के, वो भी दो दिन पहले पहुंचे थे चंडीगढ़ में और उन्होंने एक एक मंत्री से वन टू वन बात की थी।
जी।
इसके अलावा मुख्यमंत्री से उन्होंने करीब दो घंटे मंत्रणा की थी। तो लगभग लगभग ये तय था कि बदलाव जो है वो होगा और जहां तक सूत्रों से जानकारी मिल रही है कि कुछ वरिष्ठ मंत्री जो हैं उनका कद जो है घटाया जा सकता है और कुछ को नई जिम्मेवारी दी जा सकती है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो यहाँ पर कुछ नए चेहरे शामिल किए जा सकते हैं। संभावित जो नाम है वो भी हमने आपको बताया। इसके अलावा कई जो आ, Cabinet के चेहरे हैं उनकी जिम्मेदारी भी कम की जा सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया कुलबीर दीवान हमारे साथ जुड़ने के लिए।